हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Yahoo Baba पे। PHP और Ajax series की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि कैसे हम चेक बॉक्स की वैल्यूज़ को डाटाबेस में इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ देखिए, वेब ब्राउज़र के अंदर मैंने वो वेब एप्लीकेशन ओपन कर लिया है जिसको हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पर हमारे पास एक फॉर्म है और फॉर्म के अंदर हमारे पास दो तरीके की फील्ड्स आ रही हैं। एक है हमारे पास यहाँ पे नेम के लिए इनपुट फील्ड है और उसी के नीचे यहाँ पर हमने एक दूसरी फील्ड ली है लैंग्वेजेस करके, जिसमें मल्टीपल लैंग्वेजेस आ रही हैं, जिसके साथ आ रहा है चेकबॉक्स। हम ये सारी चेकबॉक्स की वैल्यूज़ को, मल्टीपल वैल्यूज़ को डाटाबेस में इंसर्ट करना चाहते हैं सबमिट के क्लिक पर। और जो इस वीडियो में मैं डाटाबेस यूज़ करने वाला हूँ उसको भी मैं एक बार आपको चेक करा देता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पर हमारे पास एक टेस्टिंग नाम का डाटाबेस है जिसके अंदर स्टूडेंट्स नाम से एक टेबल है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके अंदर तीन फील्ड्स हैं, आईडी, नेम और लैंग्वेजेस। नेम और लैंग्वेजेस को दोनों को मैंने वेर कर लिया। आप देख रहे हैं यहाँ पर इनकी लेंथ भी आ रही है और जो आईडी है उसको मैंने प्राइमरी की सेट किया है, ऑटो इंक्रीमेंट भी है। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ देखिए, वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना प्रोजेक्ट फोल्डर ओपन कर लिया जिसका नाम है ajax-checkbox। यहाँ देखिए एक फोल्डर है इसके नीचे जिसका नाम है CSS, जिसके अंदर हमने स्टाइलिंग की है। और इसी के नीचे यहाँ पर एक JS का फोल्डर है जिसके अंदर यहाँ पर मैंने jQuery की फाइल को प्लेस किया है, जिसको यूज़ करके हम Ajax लगाने वाले हैं इस वीडियो में। और यहाँ पर हमारे पास दो PHP की फाइल्स हैं, एक है index.php जो कि आपको यहाँ पे दिख रही है जिसमें हमारा टेम्पलेट है, और इसके साथ हमारे पास यहाँ पे एक दूसरी फाइल है insertdata.php। ये फाइल अभी खाली है जिसको हम आगे यूज़ करेंगे। अब इस फाइल को भी मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये हमारा मेन डिव है जिसके अंदर सब कुछ आ रहा है। ये ऊपर हेडर वाला पार्ट है और इसके अंदर यहाँ पर एक डिव है जिसपे मैंने आईडी लगाया कंटेंट, और इसी के अंदर एक फॉर्म है जिसपे आईडी लगाया स्टूडेंट फॉर्म। इसी को सबमिट करके हम यहाँ पर फॉर्म की कोडिंग करेंगे। यहाँ देखिए हमारे पास दो फील्ड्स हैं। पहली फील्ड जो है वो है टेक्स्ट के लिए और इस पर जो हमने लेबल लिया है वो है नेम, आईडी लिया है वो है फर्स्ट-नेम, और इसी के नीचे यहाँ पर देखिए लैंग्वेजेस करके एक लेबल है और इसके अंदर मल्टीपल चेक बॉक्सेज आ रहे हैं। आप देख रहे हैं इनकी टाइप जो है चेक बॉक्स है, इस पर क्लास लगाई हुई है लैंग, लैंग मतलब लैंग्वेज, और ये उसकी वैल्यूज आ रही है और यहाँ पर ये यूजर को जो वैल्यू दिखेगी वो यहाँ पे है। इसके नीचे यहाँ पर एक बटन है जिसपे मैंने आईडी लिखा है सबमिट, ये देखिए। और सबसे नीचे यहाँ पर मैंने jQuery की फाइल को प्लेस किया है। अब यहाँ पर मैं स्क्रिप्ट टैग के अंदर आकर jQuery का जो अपना बेसिक कोड है document.ready उसको लिख लेता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मैंने लिख लिया document.ready और इसके अंदर एक फंक्शन भी चला लिया। अब यहाँ पे आके सबसे पहले मेरे को क्या करना है, मेरे को जो हमारा फॉर्म है उसके सबमिट का इवेंट कॉल करना है। तो उसका जो आईडी है उसको हम कॉपी कर लेते हैं ऊपर से। यहाँ देखिए फॉर्म पे जो मैंने आईडी लगाया वो है student-form।
पहले मैं इसका सिलेक्टर बना लेता हूँ और इसके अंदर आकर ये मैंने डाल दिया स्टूडेंट फॉर्म। अब इस पर मेरे को इवेंट लगाना है, तो इवेंट का नाम है, जो फॉर्म पे हम इवेंट लगा सकते हैं उसका नाम होता है सबमिट। और इसके अंदर एक फंक्शन बना लेता हूँ और फंक्शन के अंदर एक एज ए पैरामीटर के लिए मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ जिसका नाम मैं रखना हूँ ई। ई को मैं एज ए यूज़ करूँगा इवेंट। अब क्योंकि जैसे ही मैं फॉर्म को सबमिट करूँगा तो पेज रिफ्रेश होगा, तो मैं नहीं चाहता कि पेज रिफ्रेश हो, तो उसको बंद करने के लिए यहाँ पर मैं जावास्क्रिप्ट का फंक्शन यूज़ करने वाला हूँ प्रिवेंट डिफॉल्ट। तो उसके लिए मैं लिख रहा हूँ e.prevent default। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, सबसे पहले जो हमारे पास नेम की फील्ड है जिसमें जो स्टूडेंट है वो अपना नेम डालेगा, उसकी वैल्यू को पिक करना है और उसके साथ जो लैंग्वेजेस वो सिलेक्ट करने वाला है उसके लिए भी एक वेरिएबल लेना है। तो सबसे पहले मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ एफ नेम। एफ नेम मतलब फर्स्ट नेम, और इसमें मैं स्टूडेंट के नेम की वैल्यू यहाँ पे डलवा लूँगा। यहाँ पर मेरे को वो वाली फील्ड लेनी है जहाँ पर स्टूडेंट का नेम आने वाला है, तो उस पर जो मैंने आईडी लिया है वो लिया मैंने फर्स्ट हाइफन नेम। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे डालता हूँ और इसकी मेरे को क्या उठानी है, इसकी वैल्यू उठानी है। तो यहाँ मैं वैल्यू नाम का फंक्शन यूज़ करूँगा। इसके बाद मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ और उसका नाम मैं रख देता हूँ लैंग्वेजेस, और इसको मैं एक एम्प्टी एरे बना देता हूँ क्योंकि इसमें मेरे को मल्टीपल वैल्यूज़ डलवानी है, क्योंकि यूज़र जो है जो उसको लैंग्वेजेस आती होंगी सिर्फ वो ही सिलेक्ट करेगा। अब जैसे कि आपने ऊपर देखा है कि वहाँ पर मल्टीपल लैंग्वेजेस लिखी हुई हैं, तो यूज़र को हो सकता है एक लैंग्वेज आती हो या दो आती हो या तीन आती हो, तो वो अपनी चॉइस से सिलेक्ट करेगा। तो जोन सी वैल्यू वो सिलेक्ट करेगा सिर्फ मेरे को उसी की वैल्यू उठानी है। तो उसके लिए यहाँ पर मैं jQuery का ईच लूप चलाने वाला हूँ। तो जो मैं ये लूप चलाने वाला हूँ उसके लिए जो मैंने चेकबॉक्स पे एक क्लास लगा रखी है, कॉमन क्लास, जिसका नाम है लैंग, तो उसी पे मैं ये लूप चलाऊंगा। इसका मतलब है जहाँ जहाँ ये वाली क्लास लगी हुई है लैंग, उसके लिए मैं ये लूप चला रहा हूँ। और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ईच, और इसके अंदर एक एनोनिमस फंक्शन ले लेता हूँ मैं। अब ये जितने भी चेक बॉक्सेज हैं सबके लिए लूप चलेगा। अब यहाँ पर मेरे को ये चेक करना है कि यूज़र ने उसको सिलेक्ट किया है कि नहीं, तो यहाँ मैं एक इफ़ की कंडीशन बना लेता हूँ और इसके अंदर आकर मेरे को चेक करना है कि यूज़र ने जिस चेक बॉक्स पे क्लिक किया है उसी की वैल्यू उठानी है। तो यहाँ पर देखिए ये हर लैंग्वेज के लिए, मतलब कि जहाँ जहाँ ये क्लास लगी है हर बार चलेगा। तो मैं उसकी वैल्यू को चेक करने के लिए यहाँ पर लिखूंगा this selector के अंदर, और यहाँ पर jQuery का मेथड यूज़ करूँगा जिसका नाम है is। Is जो मेथड होता है ये चेक करने के काम आता है, कुछ भी आपने चेक करना हो। और यहाँ पे मैं चेक क्या कर रहा हूँ कि ये चेक्ड है कि नहीं, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कॉलन चेक्ड। ये देखिए मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ ऊपर जाके। ये देखिए जो ये लूप है पहली बार इसके लिए चलेगा जो हमारे पास ये वाली है चेकबॉक्स है, फिर इसके लिए, फिर दूसरी बार इसके लिए। अगर यूज़र ने जिस इसको भी चेक किया होगा वो इफ़ की कंडीशन के अंदर आ जाएगा और उसके अंदर आकर हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पर एक एम्प्टी एरे लिया है इसके अंदर वैल्यू को पुश कर देंगे।
तो देखिए मैं यही वाला वेरिएबल ले लेता हूँ लैंग्वेजेस, और इसके अंदर मेरे को क्या करना है, पुश। तो जावास्क्रिप्ट का फंक्शन होता है एरे के अंदर कोई भी वैल्यू को पुश करने के लिए, और यहाँ पर मेरे को पुश क्या करना है, जिस पे भी मैंने चेक किया उसकी वैल्यू उठानी है। तो यहाँ पर मैं ये वाला सिलेक्टर कॉपी कर लेता हूँ, दिस, और दिस की मुझे क्या उठाना है, वैल्यू। तो वैल्यू के लिए होता है वैल फंक्शन। ये देखिए अब यहाँ पर हमारे पास इस वाले वेरिएबल के अंदर वो सारी वैल्यूज आ जाएंगी जिसको यूज़र ने चेक किया होगा। अब ये सारी वैल्यूज़ को हम यहाँ पर डाटाबेस के अंदर एरे की फॉर्म में नहीं भेजेंगे, वहाँ पर हम इसको एक एज ए स्ट्रिंग बना के भेजेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, यही वाला वेरिएबल ले लेता हूँ लैंग्वेजेस, और उसके अंदर जो भी हमारे पास यहाँ पे लैंग्वेजेस नाम के वेरिएबल के अंदर आया है उसको मैं स्ट्रिंग फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता हूँ। और उसके लिए मैं जावास्क्रिप्ट का फंक्शन यूज़ करूँगा टू स्ट्रिंग। ये देखिए मैं एक बार आपको कंसोल में चेक भी करा देता हूँ। ये देखिए मैंने लिखा console.log languages। मैं फाइल को सेव करता हूँ और यहाँ पर आकर पेज को रिफ़्रेश करता हूँ। अब नेम में तो अभी मैं कुछ नहीं डाल रहा, अभी मैं सिर्फ इतना ही आपको चेक करा रहा हूँ। मैंने यहाँ देखिए 3 लैंग्वेजेस सेलेक्ट कर ली हैं और मैं F12 press करके कंसोल भी ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए कंसोल ओपन हो चुका है। अब मैं यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास जोन सी भी हमने लैंग्वेजेस सेलेक्ट की थी वो यहाँ पर कोमा कोमा लग के आ चुकी हैं एज ए स्ट्रिंग फॉर्म में, PHP, Python, Java. तो इतना काम हमारा हो चुका है। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पर इसके लिए ajax की कॉल लगाना चाहता हूँ। तो पहले मैं ये चेक करूँगा कि यूज़र ने जो फर्स्ट नेम है उसके अंदर वो कोई वैल्यू डाली भी है कि नहीं, या कोई लैंग्वेज उसने सेलेक्ट की भी है कि नहीं, क्योंकि कम से कम एक लैंग्वेज को सिलेक्ट करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैं दोनों के लिए वैलिडेशन लगा रहा हूँ और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा if function, और यहाँ पहले मैं फर्स्ट नेम को चेक कर रहा हूँ। तो फर्स्ट नेम की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है एफ नेम में। तो यहाँ पर सबसे पहले उसी की वैलिडेशन बना रहा हूँ। तो मैंने यहाँ लिखा अगर एफ नेम की जो वैल्यू है अगर वो not equal to empty है, अगर उसके अंदर एम्प्टी वैल्यू नहीं है तब ये if condition के अंदर आ जाएगा। और इसी के साथ मेरे को एक और कंडीशन भी लगानी है लैंग्वेजेस के लिए। तो यहाँ मैं एंड ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ और देखिए लैंग्वेजेस के लिए हमने यहाँ पर जो वेरिएबल बनाया वो है लैंग्वेजेस, और यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ उसकी लेंथ। देखिए जो लैंग्वेजेस है वो एक एरे है, तो उसके लिए मैं लेंथ चेक कर रहा हूँ। अगर उसकी जो लेंथ है अगर वो ज़ीरो के बराबर नहीं है, मतलब कि ज़ीरो से ज़्यादा उसमें कोई भी एक वैल्यू आ रही है, तो ये इस if condition के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पर मैं इसका एक एल्स पार्ट भी बना लेता हूँ। ये देखिए अब यहाँ पर सबसे पहले मेरे को क्या करना है, यहाँ पर मेरे को ajax की कॉल लगानी है। तो यहाँ पर मैं jQuery का फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ $.ajax, और इसके अंदर करली ब्रेसेस लेके इसको स्टार्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर सबसे पहला जो मैं पैरामीटर ले रहा हूँ वो है URL। ये देखिए मैंने यहाँ पर URL लिया, और URL कौन सा, ये इसका नाम मैंने दूसरी फाइल जो हमने बना रखी है insert-data.php, जिसके अंदर आगे जाकर हम ये सारे फॉर्म की वैल्यू को डाटाबेस में सेव करवाने वाले हैं। अब इसके बाद यहाँ पर मैं मेथड ले लेता हूँ पोस्ट, और उसके बाद जो भी हमारे पास यहाँ पे फॉर्म में हमने वैल्यू सेलेक्ट किए हैं, एक तो फर्स्ट नेम और लैंग्वेजेस, उसको मेरे को यहाँ से इस वाली फाइल में भेजना है क्योंकि उसी को मैं डाटाबेस में सेव करवाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं एट्रीब्यूट ले रहा हूँ जिसका नाम है डाटा, और वो मैं ऑब्जेक्ट की फॉर्म में भेजूंगा। तो यहाँ मैंने करली ब्रेसेस ले ली और जो नेम है उसके लिए मैं यहाँ पर की ले रहा हूँ नेम, और जो देखिए जो हमारे पास वेरिएबल है जिसके अंदर नेम आ रहा है वो है एफ नेम, तो उसको मैं यहाँ पर स्टोर करा लेता हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़र ने लैंग्वेजेस सेलेक्ट किए हैं उसके लिए भी हमारे पास वेरिएबल है लैंग्वेजेस, उसकी की का नाम भी मैं लैंग्वेजेस ही रख लेता हूँ और उसकी वैल्यू के अंदर वेरिएबल पास कर दिया लैंग्वेजेस। अब यहाँ पर मैं अपना लास्ट एट्रीब्यूट ले लेता हूँ सक्सेस, और इसके अंदर एक फंक्शन बना लेता हूँ और फंक्शन के अंदर मैं एज ए पैरामीटर के लिए यहाँ पर एक वेरिएबल ले रहा हूँ डाटा। ये देखिए जब हमारा डाटा जो है वो सक्सेसफुली इंसर्ट हो जाएगा तो ये हमारा फंक्शन रन हो जाएगा और ये वाली फाइल जो है ये कुछ भी हमारे को एज ए रिटर्न कोई मैसेज भेजेगी तो इस वाले वेरिएबल के अंदर आके वो स्टोर हो जाएगा। अब इसको मेरे को शो कहाँ करना है तो उसके लिए मैं यहाँ पर देखिए अलर्ट बॉक्स लगा लेता हूँ और उसके अंदर लिख देता हूँ डाटा। ये देखिए, और इसी के साथ मुझे क्या करना है, जो हमारा फॉर्म है मैं उसको खाली करना चाहता हूँ। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले उसका सिलेक्टर बना लेता हूँ। जो हमारे फॉर्म पे आईडी लगा हुआ है वो आप यहाँ देख सकते हैं, मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं jQuery का मेथड यूज़ करूँगा जिसका नाम है ट्रिगर। और ट्रिगर के अंदर मेरे को वो बताना है कि क्या ट्रिगर करना चाहता हूँ फॉर्म पे, तो मैं रीसेट सेट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैं वैल्यू कर दूंगा रीसेट। रीसेट करने से फॉर्म जो है वो बिल्कुल एम्प्टी हो जाएगा। अब इसके बाद ये वाला काम तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर हम आ जाते हैं एल्स वाले पार्ट में। अगर यूज़र ने वहाँ पर कोई भी वैल्यू नहीं डाली है, मतलब कि ना फर्स्ट नेम डाला ना ही कोई उसने चेकबॉक्स की वैल्यू को सिलेक्ट किया है, तो यहाँ पर हम उसे मैसेज भी देना है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अलर्ट बॉक्स लगा लेता हूँ पहले और इसके अंदर मैसेज देता हूँ please fill the required form fields. ये देखिए, तो ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है इस पेज का। अब हमारे को क्या करना है, जो मैंने यहाँ पर ये ajax में ये वाली फाइल कॉल की है इसका आगे का काम शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने इस फाइल को सेव किया। अब यहाँ पर आकर सबसे पहले मेरे को क्या करना है, कनेक्शन बनाना है। तो उसके लिए मैं कॉन वेरिएबल ले लेता हूँ और उसमें फंक्शन चला लेता हूँ mysql connect. ये देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, एक कॉन नाम का वेरिएबल लेके इसमें कनेक्शन बना लिया, होस्ट में पास किया लोकल होस्ट, फिर उसका user name root, password nil है और डाटाबेस का नाम है टेस्टिंग। अगर ये फंक्शन रन नहीं होता तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पर डाई फंक्शन लगा लिया और उसमें मैसेज पास कर दिया कनेक्शन फेल्ड। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, देखिए वो वाली फाइल मेरे को दो वैल्यूज़ भेज रही है, एक है नेम और एक है लैंग्वेजेस। इन दोनों के लिए भी मैं वहाँ पर एक वेरिएबल ले लेता हूँ, दोनों के लिए अलग अलग वेरिएबल लूँगा। यहाँ पर देखिए मैंने दो वेरिएबल ले लिए, एक नेम और एक लैंग्वेजेस, और यहाँ पे सुपर ग्लोबल वेरिएबल यूज़ किया है पोस्ट, और यहाँ पे वो कीज़ ले ली जो मैंने ऑब्जेक्ट के लिए ली थी, नेम और लैंग्वेजेस। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पर मैं अपनी सीक्वल की कमांड लिखूंगा इन दोनों वैल्यूज़ को डाटाबेस में सेव करवाने के लिए।
ये देखिए यहाँ पर मेरी इंसर्ट की कमांड आ गई है। ये मैंने सीक्वल नाम का एक वेरिएबल लिया और इसके अंदर कमांड लिखी है सीक्वल की, इंसर्ट इनटू टेबल नेम जो है स्टूडेंट्स, और दो फील्ड्स ले लिए, नेम और लैंग्वेजेस। यहाँ मैंने कीवर्ड यूज़ किया वैल्यूज़, जो उसकी वैल्यूज़ डलवाएगा। और यहाँ पे मैंने राउंड ब्रेसेस से स्टार्ट करके यहाँ पे कोट्स लिए हैं क्योंकि ये दोनों वैरकैर वैल्यूज़ हैं, और यहाँ पे वेरिएबल के नेम डाल दिए करली ब्रेसेस के अंदर। ये देखिए अब यहाँ पर मैं एक इफ़ की कंडीशन बना लेता हूँ और उसके अंदर अपना फंक्शन चला लूँगा MySQL query, इस क्वेरी को रन करने के लिए। ये देखिए यहाँ पर मैंने if condition के अंदर MySQL query नाम का एक फंक्शन कर लिया कॉल, और जो कि हमारी क्वेरी रन करेगा। और यहाँ पे दो पैरामीटर पास किए हैं, कनेक्शन का नेम और सीक्वल की क्वेरी। अगर ये क्वेरी सक्सेसफुली रन हो जाती है तो ये इस if condition के अंदर आ जाएगा, और अगर रन नहीं होती तो एल्स पार्ट में आ जाएगा। अब यहाँ पर मैं जैसे ही फॉर्म सक्सेसफुली सेव हो जाएगा तो मैसेज दे देता हूँ सक्सेसफुली सेव्ड। ये देखिए मैंने इको में लिख दिया सक्सेसफुली सेव्ड। और यहाँ पर भी अगर वो सक्सेसफुली सेव नहीं होता तो उसके लिए भी यहाँ पर एक मैसेज देता हूँ कांट सेव फॉर्म डाटा। ये देखिए कांट सेव फॉर्म डाटा। अब मैंने ये वाला हमारा जो पेज है पूरा कंप्लीट हो चुका है। हमारे को यहाँ पर स्टार्टिंग में दो वैल्यूज़ मिलेंगी, उसको मैंने यहाँ पर इंसर्ट करवाया और उसके लिए फंक्शन कॉल कर लिया MySQL query. अगर ये क्वेरी रन हो जाती तो यहाँ पे मैसेज आ जाएगा सक्सेसफुली सेव्ड, और अगर नहीं होती तो यहाँ पर ये मैसेज आ जाएगा कांट सेव फॉर्म डाटा। अब जो ये दोनों केसेस के लिए मैंने यहाँ पर इको की स्टेटमेंट, ये वैल्यू जाएगी कहाँ पर, ये जाएगी यहाँ पर डाटा नाम के वेरिएबल के अंदर, और इसको हम अलर्ट में शो कर देंगे यहाँ पे। तो ये हमारा पूरा प्रोजेक्ट का काम कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर आपको फाइल को सेव करके एक बार चेक कराता हूँ ब्राउज़र में। यहाँ मैं आया और मैंने पेज को एक बार रिफ़्रेश किया। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक नेम ले लेता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर ले लिया राम, और इसके अंदर यहाँ पर तीन लैंग्वेजेस मैंने सेलेक्ट कर ली, PHP, C++ और जावा। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, सबमिट पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर अलर्ट बॉक्स में आ गया सक्सेसफुली सेव्ड, और देखिए हमारा फॉर्म भी जो है वो एम्प्टी हो चुका है क्योंकि यहाँ पर मैंने ट्रिगर कर दिया था रीसेट। अब मैं एक बार आपको डाटाबेस चेक कराता हूँ। यहाँ देखिए मैं ब्राउज़र पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर आईडी आ गया 1, नेम आ गया राम, और जो लैंग्वेजेस मैंने सेलेक्ट की थी वो यहाँ पर सक्सेसफुली ऐड भी हो रही हैं। मैं एक वैल्यू आपको और डाल के दिखाता हूँ। मैं अगर इस फॉर्म को फिल नहीं करता और सीधे सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पर मैसेज भी आ जाएगा please fill the required form fields. और अगर मैं सिर्फ नेम डाल देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ लिख दिया सलमान, और यहाँ पर कोई भी लैंग्वेज सेलेक्ट नहीं की, तब भी हमारे पास ये मैसेज आ जाएगा, देखिए please fill the required form fields. तो वैलिडेशन भी जो है वो प्रॉपर चल रही है। अब मैं यहाँ से तो मैंने लैंग्वेजेस सेलेक्ट कर ली, सबमिट किया और ये मैसेज आ गया सक्सेसफुली सेव्ड। मैं एक बार आपको डाटाबेस में भी चेक करा देता हूँ। मैंने ब्राउज़र पे क्लिक किया और ये देखिए यहाँ पर सेकंड नंबर पे सलमान और यहाँ पर आगे लैंग्वेज पाइथन और C#, आप देख रहे हैं।
तो आपने देखा कि कैसे हम अपनी चेक बॉक्स की वैल्यूज़ को डाटाबेस के अंदर इंसर्ट करते हैं। जस्ट हमारे को एक बात याद रखनी है, यहाँ पर जब भी हमने चेक बॉक्स की वैल्यू को इंसर्ट करवाना है तो हमारे को एक एम्प्टी एरे लेना है और यहाँ पर लूप चलाना है ईच का। आप फॉर वगैरह का लूप भी चला सकते हैं, मगर ईच का बेस्ट रहेगा। और यहाँ पे चेक करना है if condition के अंदर कि कौन कौन सी वैल्यू यूजर ने चेक की है। जोन सी भी वैल्यू चेक की होगी तो if condition के अंदर हम उसी वाले लैंग्वेज नाम के वेरिएबल के अंदर जो कि एक एरे है उसके अंदर वैल्यू को पुश करते जाएंगे। ये देखिए, और लास्ट में हम इसी लैंग्वेजेस को जो भी हमारे पास एरे बन के आया है उसको स्ट्रिंग फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे और उसी को हम यहाँ पर डाटाबेस में सेव करवाएंगे। तो ये जितना भी मैंने कोड इस वीडियो में किया है ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पे उसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ से जाके आप इसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.